नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Chanakya Niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। Chanakya Niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, आचार्य Chanakya के अनुसार स्त्री हो या पुरुष, दोनों को सदैव गुप्त रखनी चाहिए ये बातें। कौन सी बातें, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आचार्य Chanakya द्वारा लिखित नीतियां व्यक्ति के जीवन को सफलता की सीढ़ियां चढ़ा सकती हैं और बहुत सहायता करती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ ऐसी बातें जिन्हें आचार्य Chanakya के अनुसार हमेशा ही गुप्त रखना चाहिए। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। आप चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, Chanakya Niti के अनुसार आपके पास कितना भी धन हो या बिल्कुल भी ना हो, इस बात का किसी को भी अंदाजा नहीं होना चाहिए। इस बात को रिश्तेदारों और अपने सगे संबंधियों से भी गुप्त रखना चाहिए। आचार्य Chanakya आगे बताते हैं, अगर कहीं आपका अपमान हो गया है तो आप उसे खुद तक ही सीमित रखें। यदि आप इस बात को दूसरे लोगों को बताएंगे तो ये बात और फैलेगी और इससे आप एक मजाक का पात्र बनेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ लोगों में आपका अपना सम्मान भी खो देंगे। Chanakya Niti के अनुसार यदि आप पूजा पाठ करते हैं तो इस दौरान उपयोग में लाए गए मंत्रों का जिक्र भी किसी के साथ न करें। शास्त्रों में पूजा पाठ के दौरान किए गए मंत्र के उच्चारण की जानकारी किसी को भी नहीं होनी चाहिए। आप कौन सा मंत्र उपयोग में लाते हैं, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो इसका कोई भी लाभ नहीं मिलता है। दोस्तों, आपको कभी भी अपनी उम्र किसी को नहीं बतानी चाहिए। इसके भी कई नुकसान होते हैं। यदि आप किसी को अपनी उम्र बताते हैं तो इसका गलत फायदा भी उठाया जा सकता है। आचार्य Chanakya आगे बताते हैं, यदि आप किसी ग्रह दशा से परेशान हैं तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप काम कर रहे हैं या टोना टोटका कर रहे हैं तो इसकी जानकारी किसी और को कभी ना दें, नहीं तो वो टोना टोटका कभी भी काम नहीं करता है। दोस्तों, Chanakya जी आगे कहते हैं, किसी भी बीमारी के उपचार के दौरान अगर इसकी जानकारी आप किसी और को देते हैं तो आचार्य Chanakya के अनुसार यह भी अच्छा नहीं माना जाता। दोस्तों, पुरुष को अपनी पत्नी के साथ गुजारे हुए निजी पलों को किसी के साथ साझा नहीं करना चाहिए। कई लोग इसे अपने मित्रों के साथ बैठकर साझा कर देते हैं, लेकिन ऐसा करने से आपके घर की मर्यादा भंग होती है और इसके कई नुकसान भी होते हैं।
Chanakya जी आगे कहते हैं, इंसान को इस तरह से दान करना चाहिए कि अपने दूसरे हाथ को भी पता ना चले। आजकल ऐसे ऐसे दानवीर हैं जो जरूरतमंद को दान करने के बाद उस दान का ढिंढोरा पीटने लगते हैं, जो कि गलत है। दान हमेशा गुप्त रखना चाहिए। अगर उस दान के बारे में किसी को बता दिया जाए तो उससे मिलने वाला पुण्य भी नष्ट हो जाता है। दोस्तों, कुछ लोगों को अपना मान सम्मान करवाने और उसका दिखावा करने की बहुत ही गलत आदत होती है। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो दूसरों को लेकर दस लोगों के बीच में चले जाते हैं और वहां अपनी तारीफ करवाते हैं। ऐसा करने वाले लोगों से उनके शुभ चिंतक धीरे धीरे उनसे दूर होने लगते हैं। इसलिए अगर आपको कहीं सम्मान मिलता भी है तो उसके बारे में ज्यादा चर्चा ना करें। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।